जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज जानते हैं भगवान की आरती से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण नियम कि पूजा के बाद किस तरीके से भगवान की आरती करनी चाहिए ताकि घर में हमेशा ही सुख शांति बनी रहे। शास्त्रों में भक्ति को श्रेष्ठ माना गया है, जिसमें श्रवण, कीर्तन, पाद सेवन, अर्चन एवं वंदन के बाद आरती की जाती है। आरती को अरार्तिक या फिर निराजन भी कहा जाता है। ऐसे में घर में सुबह और शाम के समय भगवान की आरती ज़रूर से करनी चाहिए। इससे सकारात्मक ऊर्जा का घर में संचार होता है। हालांकि आरती करते समय हमें कुछ बातों का ध्यान ज़रूर से रखना चाहिए और ये जानकारी जानने के लिए मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Mahkar sansar में। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जिस घर में हो आरती चरण कमल चित लाए, तहाँ हरि बसा करे जोत अनंत जगाए। इसका अर्थ है कि जिस घर में प्रभु के चरण कमलों का ध्यान रखते हुए अर्थात पूर्ण आस्था एवं श्रद्धा भाव के साथ में आरती या फिर अर्चन होता है, वहाँ प्रभु का वास हमेशा ही रहता है और उस घर में हमेशा ही सुख शांति बनी रहती है। शास्त्रों में भक्ति को श्रेष्ठ माना गया है, जिसमें मैंने बताया कि श्रवण, कीर्तन, पाद सेवन, अर्चन और वंदन, इसके बाद ही आरती की जाती है। आरती को अरार्तिक या फिर निराजन भी बहुत सी जगह में कहा जाता है। आरती शब्द अत्यंत ही प्राचीन है। किसी भी देवता की पूजन से संबंधित जहाँ भी स्थल आप देखेंगे वहाँ पर हम आरती अवश्य ही देखते हैं कि जहाँ भी पूजा होती है या फिर जहाँ भी कोई भी पूजा का कोई स्थल है वहाँ पर आरती ज़रूर से की जाती है। शास्त्रों में कहा गया है कि जिस देवता की आप आरती करना चाहते हैं उस देवता का बीज मंत्र, स्नान थाली, निराजल थाली, घटिका और जल कमल मंडलू आदि पात्रों पर आपको चंदन से लिखना चाहिए। जी हाँ, देवता का बीज मंत्र आप इन पात्रों पर ज़रूर से लिखें और फिर आरती द्वारा उस बीज मंत्र को देव प्रतिमा के सामने आपको बोलना चाहिए। पूजा के अंत में आरती की जाती है और पूजा में अगर आपसे कोई गलती हो गई है, कोई त्रुटि हो गई है तो उसकी क्षमा याचना अथवा पूर्ति के लिए आरती की जाती है। यदि कोई मंत्र नहीं जानता या फिर वो मंत्र भूल गया है और पूजा की विधि भी उसको नहीं पता है, लेकिन भगवान की आरती अगर कहीं हो रही है तो उसे वहाँ खड़े होकर भक्ति भाव के साथ में श्रवण करना चाहिए, यही काफ़ी होता है। यदि कोई व्यक्ति देवताओं के बीज मंत्रों का ज्ञान ना रखता हो तो सभी देवताओं के लिए उसको ओम लिख देना चाहिए, अर्थात आरती को उनको ऐसे घुमाना चाहिए जिससे कि ओम वर्ण की आकृति बन जाए। किसी भी पूजा पाठ, यज्ञ, अनुष्ठान और अंत में देवी देवताओं की आरती की जाती है। आरती का जो समय है वो सुबह और शाम का होना चाहिए। संध्या के समय अगर आप आरती करते हैं तो इससे सकारात्मक ऊर्जा का घर में संचार होता है और स्ट्रेस भी दूर होता है। जो लोग डिप्रेशन की परेशानी से जूझ रहे हैं उनको शाम के समय अवश्य ही पूजा करनी चाहिए, दिया घर में ज़रूर से जलाना चाहिए, इससे बहुत लाभ होता है। आरती की थाल में कपूर या फिर घी के दीपक दोनों से ही ज्योति प्रज्वलित की जा सकती है। इसके साथ पूजा के फूल और कुमकुम भी आपको ज़रूर से रखना चाहिए। आरती करते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि सबसे पहले चरणों की चार बार आरती करें, फिर नाभि की आपको दो बार आरती करनी चाहिए और मुख की एक बार आरती करने के बाद दोबारा से समस्त अंगों की सात बार आपको आरती करनी चाहिए। मैं ये बात आपको दोबारा से बता देती हूँ कि सबसे पहले आपको चरणों की चार बार, नाभि की दो बार, मुख की एक बार आरती करने के बाद में दोबारा से सारे अंगों की आपको सात बार आरती करनी चाहिए। जल को भगवान के चारों ओर घुमा करके उनके चरणों में निवेदन करना चाहिए। आरती के बाद में थाली में रखे हुए जो फूल हैं वो उनको आपको भगवान को समर्पित करना चाहिए और कुमकुम का तिलक भी अवश्य ही लगाना चाहिए। एक बात का आप ध्यान अवश्य ही रखें कि आरती लेते समय आपको थाल में कुछ दक्षिणा हमेशा ही रखनी चाहिए, अवश्य ही रखनी चाहिए। ये बात आप कभी भी भूलें ना, जब भी आप कहीं पर भी हों और कहीं भी आप आरती लेने के लिए आगे बढ़ रहे हों तो दक्षिणा आप अपने हाथ में ज़रूर से ले लें। दक्षिणा चढ़ाने के उपरांत ही आप आरती लें। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। और अब आप जब भी कभी भगवान की आरती करेंगे तो आप इन नियमों को ज़रूर से ध्यान में रखेंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।